Hi viewers, welcome back. तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ Pizza की recipe. इस Pizza के लिए आपको तैयार रखने हैं Pickled Vegetables. तो चलिए देखते हैं किस तरह से वेजिटेबल्स को पिकल किया जाता है। सबसे पहले आपको तैयार रखना है एक कांच का एयरटाइट बॉटल। ध्यान रहे कि ये मोटे कांच का हो, एयरटाइट हो और इसे आपको वॉश करके सुखा लेना है। वेजिटेबल्स में मैंने लिए हैं Capsicum, एक छोटा Capsicum लेना है और इसे इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेना है। और प्याज है, एक प्याज, उसे भी इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेंगे और इसे सेपरेट कर लेंगे। और एक मीडियम साइज़ का गाजर जिसे इस तरह से कट कर लेना है। और मसालों में दो कलियाँ लहसुन की, इस कलियों को स्लाइस कर लेना है। दो हरी मिर्च लेनी है और इसे स्लिट्स लगा देंगे। काली मिर्च के दाने लेने हैं बारह से पंद्रह, Oregano हाफ टी स्पून और Mixed Herbs हाफ टी स्पून। एक पैन ले लेना है, इसके अंदर थ्री फोर्थ कप पानी और हाफ कप White Vinegar डालना है। गैस ऑन कर देंगे और इसी के साथ हम इसके अंदर डालेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून शक्कर। गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है। इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे शक्कर और नमक डिज़ोल्व करके उबालना है। तो जब तक मिश्रण उबलता है, एयरटाइट कंटेनर के अंदर वेजिटेबल्स भर लेंगे। तो हम इस तरह से वेजिटेबल थोड़े-थोड़े डालेंगे और इसके लेयर्स बनाते जाएंगे। और वेजिटेबल्स के साथ ही मसाले भी डालने हैं। तो जो मसाले हमने लिए हैं सिर्फ आधे डालेंगे। वापस से एक लेयर वेजिटेबल्स का बनाएंगे और बाकी के मसाले सब डाल देने हैं। तो इस तरह से सारी चीज़ों का लेयर्स बना लेना है। जो मिश्रण है उबल चुका है, शक्कर और नमक डिज़ोल्व हो गए हैं। तो बस इस मिश्रण को एयरटाइट कंटेनर में वेजिटेबल्स के ऊपर डाल देंगे और जो बॉटल है उसे कम्प्लीटली नहीं भरना है, सिर्फ यहाँ तक बॉटल नेक तक इसे भरेंगे। इसे ढक्कन लगा देंगे और किचन पर ही रख देना है। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए इसे फ्रिज में स्टोर करना है। ये वन मंथ तक ख़राब नहीं होता है।
इसको बनाने के दो दिन बाद आप इसे यूज़ कर सकते हो। अब बना लेंगे Pizza के लिए सॉस। इसके लिए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर रफली चॉप कर लेंगे। काली मिर्च के दाने पाँच, नमक स्वाद अनुसार, चार लहसुन की कलियाँ और Mixed Herbs हाफ टी स्पून। इसे हाथों से थोड़ा सा रब कर लेंगे और इसके बाद इसे ऐड कर देंगे। शक्कर डालनी है वन टीस्पून और इन सारी चीज़ों का एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। अब इसे हम एक पैन में छान लेंगे। जो मिक्सचर है वो सारा छलनी से अच्छे से छान लेना है। उसके बाद इसे उबलने के लिए रख देंगे। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे टू टेबलस्पून Tomato Ketchup और वन एंड हाफ़ टी स्पून तेल। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब हाई फ्लेम पर एक उबाल आ जाए तो स्लो फ्लेम पर इसे पाँच से सात मिनट तक उबलने के लिए रख देना है। तो बस ये सॉस रेडी है। आप देख सकते हो ये इस तरह की कंसिस्टेंसी का हो गया है। जो वेजिटेबल्स हमने पिकल किए थे, मैं इसे Pizza में यूज़ कर रही हूँ। मैं इसे नियर अबाउट पंद्रह दिन के बाद यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले इसे छलनी में निकाल कर अच्छे से ड्रेन कर लेंगे। और अब मैं इसके साथ यूज़ कर रही हूँ ब्लैक Olives और ग्रीन Olives, जो रेडीमेड पिकल्ड है। इन दोनों को स्लाइस कट कर लूँगी और अब बना लेंगे Pizza. तो सबसे पहले Pizza Base लेंगे। एक तवा अच्छे से गरम कर लेना है। इसके ऊपर थोड़ा सा Butter डाल देना है और Pizza Base को एक साइड से हल्का सा ब्राउन कलर दे देना है। अब इस पर लगा लेंगे सारे टॉपिंग्स। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा Butter और स्प्रेड कर लूँगी। उसके बाद इसके ऊपर जो हमने सॉस प्रिपेयर किया है, टू टेबलस्पून सॉस डाल देना है। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। सॉस के ऊपर चीज़ ग्रेट कर लेना है। मैं मोज़रेला चीज़ यूज़ कर रही हूँ, आप आपके टेस्ट के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद जो वेजिटेबल्स हमने पिकल किए थे, Capsicum, गाजर, Onion, इन सारी चीज़ों को स्प्रेड कर देंगे। और साथ ही ब्लैक और ग्रीन Olives.
और वापस एक बार चीज़, Mixed Herbs और Chilli Flakes डाल देंगे। और अब तवा अच्छे से गरम कर लेना है। Butter डालकर Pizza रख देंगे। फ्लेम स्लो ही रखनी है। इसको एक ढक्कन से कवर कर देंगे और बस जब तक ये नीचे से ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जाए इसी तरह से इसे होने देना है। इसको नियर अबाउट दो से तीन मिनट लग जाएंगे। एक बार चेक करके देख ले। यस, जो मोज़रेला चीज़ है कम्प्लीटली पिघल चुका है और इसकी जो खुशबू है बहुत ही डिलीशियस है। तो बस आप भी इस तरह से वेजिटेबल्स को पिकल करके फ्रिज में स्टोर कर लीजिए ताकि कभी भी Pizza बनाकर खिला सकोगे। So the pizza with pickled vegetable toppings is ready to serve.
Recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा recipe कैसी लगी। Thanks for watching.